टोयोटा, जो एक जापनिस कार मानुफेक्चेरर है, जो फेमस है अराउंड वर्ल्ड फोर दियर रिलाइबिनिटी आड परफॉर्मेंस मेजोरिटी ओफ दी कंट्रीज में टोयोटा ने अपनी पकड बनाई हुई है बट एक कंट्री है जो की मेन आटो मोबिन मार्केट है अफ दे वर्ल्ड उसमें टोयोटा अपनी कभी डॉमिननस हासी नहीं कर पाई है और आज के टाइम में वो मेजोरिटी मार्केट शेर खो रही है ये कंट्री और कोई नहीं बट चाइना है क्यों टोयोटा चाइना में सक्सिड नहीं कर पाई और अभी उनका मार्केट शेर कंटिनिसली क्यों गिर रहा है टोयोटा की चाइना स्टोरी स्टार्ट हुई in 1964 मेजोरिटी नी उस टाइम पे टोयोटा अपने वेइकल्स चाइना में इंपोर्ट करता था जो थे मेंली ट्रक्स, बसेस और लार्जर सिडान्स चाइना उस टाइम पे ग्रूइंग एकनोमी था और लोगों के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो नई कार्स अफोर्ड कर पाए तो टोयोटा का में बायर थे गवर्मेंट और गवर्मेंट ओफिशल्स बट जैसे जैसे टाइम आगे चलता गया हम सब ने देखा कि कैसे चाइना को प्रोग्रेस हुआ बट इसका फाइदा टोयोटा को क्यों नहीं हुआ टोयोटा ने around 1990s चाइना मार्केट को सीरियसली लिया और एक सबसीडरी एस्टैबलिश करी इन चाइना टोयोटा मोटर्स चाइना लिमिटेड बट टोयोटा की कार्स थोड़ी expensive साइड पे थी compared to competitors so demand limited था चाइना ने economy open की थी जहां companies को joint venture करके चाइना में business करना होता था बट टोयोटा को अपने technology transfer नहीं करनी थी इसलिए उनका joint venture successful नहीं हुआ तब तब बाकी players जैसे folks weather ने joint venture करके Chinese market में काफी पकड़ बनाई थी बट ऐसा क्या main reason था जहां Toyota western countries में widely popular हो रहा था बट growing Chinese market में वो पीछे बढ़ रहे थे So Toyota American market में कैसे succeed हुआ था Toyota ने starting से ही अपना ज़ादा focus and attention दिया था on the western market Around 1970s and 80s American cars में quality issues होते थे Toyota ने जब से entry नहीं थी in the market उनकी reputation बनी थी for well built product and reliable vehicles की Around 1970s fuel के prices बढ़ने लगे in America Toyota के engines fuel efficient के साथ-साथ powerful भी थे Toyota एक concept follow करती थी Kaizen मतलब continuous improvement ये philosophy का मतलब है कि Toyota constantly अपने manufacturing process and vehicle design को refine करेगी ताकि वो competitive रहे in the market Toyota का dealership network भी strong था across the United States ये dealerships प्रोवाइड करते थे excellent customer service जिसके कारण brand की reputation अच्छी वनी Toyota ने market अच्छे से study किया था and वो American लोगों की demand को समझ रहे थे उन्होंने अपने larger vehicles जैसे Camry and Highlanders market में launch करे साथी साथ छोटे fuel efficient models भी launch करे ताकि वो ज़ादा लोगों तक पहुच पाए बट वह ही दूसरी तरफ Toyota ने Chinese market को underestimate किया था इसी कारण सबसे पहला reason जो Toyota के downfall का reason बना in Chinese market था misreading the market Toyota ने Chinese market को काफी underestimate किया था Toyota का focus था on larger sedans like Camry and others for the Chinese market पट Chinese लोगों को अलग गाडिया चाहिए थी जैसे affordable, fuel efficient and compact cars और गलतिया जो Toyota ने चाइना में की थी वो थी उनका slow start अगर compare करेंगे with Volkswagen and Hyundai Toyota ने serious production काफी leads चुरू किया in China जिसके चलते rival companies को अच्छी Head Start Mini और वो brand loyalty establish कर पाए और एक बड़ा reason जो कि Toyota के failure का बना था that was political tensions between China and Japan China and Japan की एक लंबी history रही है China and Japan में history में कई wars हुए है जिसमें Japan ने चाइना के कुछ parts को invade and occupy किया था Mainly Second Sino-Japanese War जो हुई थी between 1937 to 1945 में चाइना ने अपने कई लोग and जमीन हारी थी जिसके चलते Chinese लोगों में नफरत है for Japan Chinese लोगों को लगता है Japan ने अभी तक उनसे अच्छे से माफी नहीं मांगी है for the wartime actions जबकि Japan आर्ग्यू करता है कि China ने माफी मांगनी चाहिए over various wartime issues ये cold war अभी भी कायम है जिसका outburst देखने मिलता है from politicians and political speeches वही पर Senkaku DIU Islands जो पढ़ता है in East China Sea में उसकी ownership पे भी आए दिन चर्चा का विशे बना रहता है जहां दोनों countries अपना ownership बताती है जिसके चलते छोटे मोटे naval classes देखने मिलते है between China and Japan ये reason के चलते भी Chinese लोगों को Japanese brand पे कम trust है यही नहीं but Chinese consumers की demand from a car भी काफी जादा होती थी Chinese consumers को heavy loaded features के साथ एक vehicle चाहिये होती थी जो की price में बहुत ही सस्ती हो but Japanese brands cost भी जादा करती थी and वो limited features जो की important and necessary होती थी वही provide करती थी India cars जिसके चलते Chinese लोग दूसरी brands की तरफ भी जाते थे बट आज के टाइम पे देखा जाए तो Toyota का report card in Chinese market तो वो थोड़ा serious है Toyota का market share decline हो रहा है in the Chinese market and इसका main reason है growth of Chinese brands जैसे BYD and Jilly Chinese market में domestic vehicles की growth के चलते Toyota को एक major problem face करना पड़ रहा है Chinese consumers के demand पी change हो रही है जहापर majority demand है for electric vehicles जहापर Chinese brand strong position पे बैटी है with feature rich electric vehicles at competitive prices and Toyota इस race में भी पीचे है क्योंकि Toyota का major expertise and focus है on hybrid vehicles and उनका take on electric vehicles पे थोड़ा अलग है than other companies Toyota electric vehicles को as a better option from ICE vehicles नहीं देखती बट फिर भी Toyota अपना market share नहीं खोला जादी है इसलिए वो Chinese market के लिए EV पे काम कर रहे है and battery manufacturers से partnership कर रहे है so क्या लगता है आपको Toyota comeback कर पाएगी in Chinese market and अपने पकड बना पाएगी in electric space अपने thoughts नीचे comment box में छोड़ दो and ऐसे ही interesting videos के लिए channel को follow गर दो